एक आत्मी ओनलाइन शादी करने के लिए रशिया से एक प्राइड मंगवाता है उस लड़की को उसकी लैंग्वेज भी आती नहीं थी प्रॉलम तब आये जब बड़े पर उसके फ्रेंड्स उसे मिलने के लिए आते है एक ट्विस्ट के साथ एक मुवी आगे बढ़ती है और इसके एंडिंग भी बहुत ही अच्छी है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बड़े गर ये 2001 की एक थ्रिलर रोमेंटिक मुवी एक्स्प्लेंट करने वालो अगर आपको वीडियो अच्छा रगता है तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हम अमारे में ग्यारेक्टर जॉन को देख सकते है जो ऑनलाइन अपने लिए ब्राइड ढून रहा था वो बैंग में एक लार का काम करता है पर जिस टाउन में हो रहता है यह बहुत ही छोटा सा टाउन है तो किसी भी लड़की से मिलना है उसके लिए डिफिकल्ड था उसने अपना सारा होप खो दिया था तो ऑनलाइन अपने लिए एक ब्राइड मंगवा लेता है एरपोर्ट पर आने के बाद अपनी ब्राइड नादिया से हो मिला इस स्टार्टिंग में तो जादा बात नहीं करते कार में जान उसे अलग-अलग चीज़े बताने की कुशिश करता है उसने कहा कि मेरा टाउन सीटी से 40 किलोमेटर स्पर है इसी तरीके से अलग-अलग चीज़ें बोल रहा था पर नादिया हर एक चीज़ें को सिर्फ येस बोल रही थी इसके बाद जान ने पुछा क्या तुम जीराफ हो सुफिया कहती कि येस जिस तरीके से ओनलाइन साइट पर दिया गया था कि नादिया को इंग्लिश आती है पर वैसा कुछ भी नहीं था अजानक से नादिया को उल्टी आ जाती है घर आने के बाद जान वेबसाइट के लोगों को कॉन्टैक करने की कुशिश करता है कि उसने जो ओर्डर किया था वो उसे नहीं मिला पर वहाँ से कोई भी रिप्लाइन ही आता नादिया को इंग्लिश ने आती है बहुत ही बड़ी प्रॉल्म थी है उसके साथ नहीं रह सकता अगली दिन जान ब्रेकफास बना रहा था नादिया आई और वो उसे हेल्प करती है ब्रेकफास पर नादिया ने जान को रिंग दी ये रिंग इनकी रिलेशन्शिप को स्टार्ट करेगी जान इसके लिए मना करा था पर नादिया उसे जबरदस्ती रिंग पहना देती है इसके बाद इन्होंने एक साथ कुछ टाइमस पेंड किया नादिया को जॉन ने कुछ और रूम दिया था पर रात में उसके रूम में वो आ जाती है वो उसके पास आगे जान उसे मना करता है पर नादिया जबरदस्ती उसके साथ इंटिमेट हो जाती है जान ने वेबसाइट को कॉन्टेक करने की बहुत कोशिश की थी पर उसे कोई भी रिप्लाइ नहीं आया वो नादिया के बारे में और भी चीज़े चानना चाता था तो उसकी बैग उसने चेक की नादिया की इसमें कुछ बचपन की फोटोस थी उसके बाइनकिलर्स भी थे नादिया उसे चेक करता देख लेती है तो उसने उसे का कि अब मैं तुम्हें एरपोर्ट पर छोड़ रहा हूँ अपनी रिंग निकाल कर उसे दे रहा था पर नादिया अब बाद एकसेप्ट नहीं करती जबरदस्ती फिर से उसके साथ इंटिमेट हो जाती है जॉन बैंक का एक बहुत ही अच्छा इंपलॉई था और उसको इस पर ट्रस्ट करता था सोफिया भी उसके बारे में कुछ जानना चाती थी तो जब वो काम पर था तो उसका क्लॉजेट वा चेक कर दिया उसे जॉन की एकस गर्फरेंट की फोटोज मिली इसे के साथ निउड मैगजिन्स और पॉन का कलेक्शन भी मिला काम से आते वक्ट जॉन नादिया के लिएक डिशनरी लेकर आया था जिससे वो इंगलिस सीख पाया नादिया को जो भी उसकी मैगजिन्स मिली थी उसने जॉन को दीखाई इससे वो इंबारस्ट हो किया जिस तरीके की वीडियो जॉन देखता है सुफिया भी उसी तरीके से उसके लिए रेडि होकी जॉन को यह बात बहुत ही अच्छी लगती है इसके बाद उसने नादिया को एकसेप्ट कर लिया था एक दूसरे की कमपनी एंजाय करने लग गए थे नादिया उसके लिएक स्वेटर भी सेलती है एक दिन जॉन काम से वापस आया तो सुफिया कहती कि आज मेरा पट्टे है जॉन भी इसके लिए एक साइटे डोग है उसके लिए केक विगरब बनवाता है इसे अकेले सेलिबरेट कर पाते है इससे पहले सुफिया के कुछ फ्रेंड्स यहाँ पर आगे सुफिया भी उन्हें देखकर बहुत कुछ थी जॉन समझ नहीं पाता कि दोनों अचानक से यहाँ पर आए कैसे इसमें से एक का नाम था यूरी और दुसरे का नाम था अलेक्सी यूरी ने कहा कि हम सुफिया के फ्रेंड्स है इंग्लंड में आने के बाद अलेक्सी उसे मिला था तो उसका फ्रेंड बन गया आज सोफिया के बड़े के लिए उसके पास आ गया जॉन और सोफिया एक दूसरे को समझ नहीं पाते यह जब बात यूरी को पता चली तो बहुत ही इंटरस्टिंग लगा वो जॉन से बुचता है क्या तुम नादिया से कुछ पुछना चाहते हो फिर जॉन ने पुचा क्या तुम्हें पहले उन्होंने कहा कि पहले मैं तुम्हें देख लू अगर तुम सही आदमी नहीं लगे तुम्हें वही से वापस जा सकती हो मतलब जॉन को देख कर उसे अच्छा लगा था इसके बाद आज ज़रा सबने मिलकर एंजॉय किया नादिया के लिए जॉन भी अब रेशन सीखनी की कोशिश कर रहा था एक दिन नादिया और उसके फ्रेंड्स मिलकर एक जगा पर पिकनिक किले गए काम से आने के बाद जॉन भी उने जॉइन करता है पास के लेग में सब स्विमिंग कर रहे थे कोन अपनी ब्रेज सबसे ज़्यादा रोग सकता है एक गेम वो खेलने लग गया सोफिया और एलेक्सी इन में कॉमपिटिशन हुआ सोफिया जीत गई तो एलेक्सी को ज़रा बुरा लगता है और उसे मजग मजग में पानी की नीचे डाल देता है सोफिया को सास लेने में बहुत तकलीफ हुए तो इस बात पर उगुसा होगी जॉन नी भी देखा और उसे अच्छा नहीं लगा राद में आकर यूरी और एलेक्सी को बता देता है कि आप लोग अब हमारे साथ नहीं रह सकते है सुबा होने के बाद जब जॉन नीचे आया तो यूरी और सोफिया के हाथ बंदे हुए थे एलेक्सी के हाथ में चाको था उसने जॉन को भी धमकाया उसने कहा कि जो भी मैं कह रहा हो ये सारी चीज़े तुमें करनी पड़ेगी वरना मैं नादिया को मार डालूँगा एलेक्सी को बता था कि जॉन बैंक में काम करता है तो कहा कि जा कर सारे पैसे वहाँ से निकल कर लाओ जॉन के पास कोई भी आप्शन नहीं वो अपने गिटार का केज लेता है और वैसे बैंक में आया उसके फ्रेंडों से कहते हैं कि हमाई रले एक सौंग बजा पर जॉन कहता है कि बाद में बजाता हूँ उसके फ्रेंड से करा सब लोग जब बिजी थें तो तीजुरी से उसने सब पैसे निकाल लिये उन्होंने उसे रंगे हाथ पकड़ लिया था पर जॉन वहाँ से भाग जाता है सब लोगों के साथ वो भी टाउन से निकल गया तब हम देखते हैं सोफिया और एलेक्स ये दोनों कपल है ये सारे मिलकर जॉन को बेवकूप बना रहे थे एक होटेल में रुखे जहाँ पर जॉन को बान देते है इतने सारे पैसे देखकर बहुत ही खुश था पर नादिया इतनी खुश दीख नहीं रही थी अलेक्सी वुश था है तुम्हें उसके साथ कितने बार इंटिमेट होना पड़ा नादिया उसका नाम नादिया भी नहीं है उसका नाम सोफिया है जॉन के पास यूरी आता है उसने खा तुम बाकी लोगों से बहुत अच्छे हो तुम्हें इस बात के लिए जादा बुरा नहीं लगना चाहिए उन्होंने और भी लोगों को इसी तरीके से फसाय हुआ था तो सारी लोगों की फोटो जो उसे दिखाता है नेकसे इन में सोफिया एलेक्सी से कहती है अब हमारे पास बहुत सारे पैसे है हमें ये सब करना बंद कर देना चाहिए ये दोनों इंटिमेट होने लग गए तब इस सोफिया ने एलेक्सी को पता दिया कि वो प्रिगनन्ट है ये एलेक्सी का ही बेबी था क्योंकि मूवी के फर्स्ट में जब वो जॉन से मिली थी तब रस्ते के साइड में उसने उल्टी की थी वो तब से प्रिगनन्ट थी ये सुनने के बाद एलेक्सी ज़रा डिस्टब हो किया और वहाँ से वो चला जाता है अगली सुबा जॉन ने रोप्स में से निकलने की बहुत कोशिश की और फाइनल यों सक्सीर हो किया वो दूसरे रूम में देखता है कि सोफिया को इंगलीज बोलना आता है सोफिया ने कहा कि अगर मैं प्रिटेंड करती हो कि मुझे इंगलीज नहीं आता तो लोग मेरे प्यार में जल्दी बढ़ते वो जॉन से यहाँ से निकलने के लिए हेल्प मांग रही थी जॉन कहता है कि तुम मुझे बहुत ही जादा इडियेट समझती हो वो अब उसे पुलिस टेशन लेकर जाने वाला था कार में सोफिया उसे बता रही थी कि रशिया में हालात बहुत ही खराब है इसलिए मुझे यह सब काम करना पड़ता है जॉन ने कहा कि मुझे तुमारी साड स्टोरी मत सुनो मैं फिर से तुमारे जाल में नहीं फसने वाला वो उसे पुलिस टेशन लेकर आया पर सोफिया की तबियत ज़रा खराब थी वो फिर से उल्टी करती है जॉन ने रेलाइस किया कि सोफिया प्रेगनेंट है और सोफिया भी बात कंफर्म करती है जॉन फिर उस पर तरस खाकर अपना माइंड चेंज कर लेता है यहां से निकलने के लिए सोफिया को हेल्प करने वाला था वो अब भी उस पर गुश्ता है तो बोच्छता है क्या बच्पन में तुमने सोचा था किस तरीके से लोगों को तुम फसाओ की सोफिया भी उसे गहती है क्या तुमने बच्पन में सोचा था कि घटिया जॉप करोगे और जब तुमें कोई भी मिलेगा ने तो ऑनलाइन मैरेज के लिए लड़की और करोगे इस बात से जॉप से जॉप सेट हो गया और एक जगा बर जाकर बैट जाता है काडिया के गलोब बॉक्स में सोफिया ने देखा तो जॉप ने उसके लिए लेटर लिखा था इस लेटर में लिखा था कि पूरे वर्ल्ड में तुम ही एक लड़की हो जिससे मैं बात करना चाहता हूँ जॉप सोफिया से प्यार करने लग गया था अब रात होने लग गई थी और एरपोर्ट जरा दूर था तो जंगल में आग लगाते है सोफिया ने पूछा कि तुम्हारे कबर्ड में एक लड़की की फोटो थी वो कौन है उसका क्या हुआ जॉन कहता है कि उमर गई है पर बाद में उसने कहा कि ऐसा कुछ भे नहीं हुआ उसकी लास रिलेशन्शिप इतनी बुरी थी कि वो चाहता थे कि उसके एकस गल्ट्रेंट मर जाया सुबह जॉन ने सोफिया को एरिपोर्ट पर छोड़ दिया अपनी दूरबीन सोफिया उसे ऐस अ कीफ दे देती है वो एरिपोर्ट के बाहर आकर लास टाइम सोफिया को देखना चाता था तो दूरबीन से उसने देखा तो एलेक्सी उसके पास बेटा था उसे जबरदस्ती फिर से होटेल में लेकर जा रहा था जॉन उन्हें पकड़ पाई इससे पहले वो कार में बेट गए थे तो जॉन भी भागते भागते उनका पीछा करता है सब लोग एरपोर्ट के पास के होटेल में थे जॉन ने पीछे से जाकर उनका रूम ढून लिया एलेक्सी सोफिया को मनाने की कुशिश कर रहा था पर इनमें जगड़ा स्टार्ट हो गया एलेक्सी उसे मार रहा था तभी जॉन एक फेक गन निकालकर रूम में आ जाता है एलेक्सी समझ गया कि एक गन नहीं तो एक लाइटर है वो जॉन को भी बहुत मारता है उसने सोफिया से कहा कि मुझे लगाई था तुम दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो चल रहा है थोड़ी दिर में जॉन को जब होश आया तो एक बड़ी सी गिटार लेकर वो डारेक्ली एलेक्सी के सर में डाल देता है उन्होंने फिर एलेक्सी को बान दिया था एलेक्सी को होश आने के बाद उने कहता है कि कोट में सारे पैसे पड़े हुए है मेरा शेर मुझे दे दो और फिर तुम लोग जा सकते हो पर इस सारे वैसे लेकर चले गए जाते वक्त सोफिया जॉन को पैसो का कोट दे रही थी पर जॉन ने कहा कि तुम्हें तुम्हारी पेबी के लिए काम में आएंगे अपने पास ही रखो सोफिया जॉन से पुछती है क्या मेरे साथ तुम रशिया चलोगे घर से निकलते वक्त वो जॉन का पासपोर्ट भी लेकर आई थी जॉन ओल्रेड़ उसे प्यार करता था और सोफिया को भी अब वो अच्छा लगा था इन दोनों ने फिर डिसाइड किया और एक साथ ही निकल जाते है जिस तरीके से सोफिया प्रिटेंड करती थी कि उसे इंग्लिश नहीं आती है पर अब एक्च्छल में जॉन को रशियन कुछ भी नहीं आती है सोफिया रशियन में उसे जिराफ बुलाती है तो जॉन इसके लिए यस कहता है जिस तरीके से इनकी लव स्टोरी स्टार्ट होई थी उसी तरीके से एक स्वीट मुवमेंट पर इसका एंड होता है तो आज का विड़ो हम यहीं खतम करते अगर आपको यह अच्छा लगा तो प्लीज इससे लाइक और गमेंट जरू कर दीजेगा बहुत सारी मुविज लेकर आत रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमुविज के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया है